समाधान।
एक दिन की बात है, बात 78 की है, जब हमें बहुत कार्य करना होता था किचन सेवा का, तो मैं बहुत थका हुआ था और पार्टी कुछ ज़्यादा थी, तो जहाँ बाबा आ रहे थे madhuban में मेडिटेशन हॉल है, तो पार्टी उसमें खींचतान के बैठी, तो हम सबको कहा गया कि आप हिस्ट्री हॉल में बैठेंगे, बाबा आएगा मेडिटेशन हॉल में, हम बैठे हिस्ट्री हॉल में। बहुत थका थकाया मैं साढ़े छः बजे पहुंचा, काम काज करके भाग दौड़ के नहा धो के, और वहाँ पहुंचा तो मेरा योग अभ्यास तो टॉप का था, तो मैं वहीं बैठ के कंसंट्रेट किया हुआ था जहाँ शिव बाबा बैठे हैं उनके स्वरूप पर। तो जब बाबा आते हैं तो पहले लाल लाइट होती है, जब बाबा आ जाते हैं तो वाइट हो जाती है, तो हिस्ट्री हॉल में भी वाइट लाइट हो गई। तब टीवी आदि नहीं होती थी, केवल स्पीकर लगे होते थे। मुझे तुरंत क्या आभास होने लगा कि उधर से जैसे एक डिवाइन लाइट चली आ रही है, बस मैं उसे देख रहा हूँ और वो फट से मुझ में समा गई और मैं हो गया डिवाइन। वो थकान और वो सब समाप्त हो गई, डिवाइन हो गया एकदम, वो जैसे डिवाइन लाइट मुझ में प्रवेश कर गई, स्थिति हो गई परम आनंद की। अब मैंने फिर एक डेढ़ घंटा ईश्वरीय महावाक्य सुने और मैं परम आनंद की स्थिति में रहा। ऐसे भिन्न भिन्न तरह से 78 और 79 में तीन बार मुझे ये अनुभव हुए और ये छः छः घंटे तक चले, क्योंकि मुझे पता था मैं सो जाऊंगा तो ये लोप हो जाएंगे, तो मैं बारह साढ़े बारह बजे तक जागता रहा, घूमता रहा इस आनंद में। इस ये ऐसी स्थिति थी जिसमें मैं योग नहीं कर रहा था, लेकिन ये परफेक्ट स्थिति थी, स्मृति स्वरूप स्थिति, योग युक्त स्थिति। तो मैं शिव बाबा को thanks दे रहा था कि तुमने मुझे जीवन में कितने कितनी अच्छी अनुभूतियाँ कराई, शायद किसी किसी को ये अनुभूतियाँ प्राप्त होती हों। ऐसे अनेक अनुभव हुए जहाँ उसकी मदद प्राप्त हुई जीवन में बहुत ज़्यादा, शारीरिक बीमारियों में। चलते चलते मुझे कुछ भी हो जाता है शरीर में, है, कुछ काम ज़्यादा किया था शुरू में, कुछ क्लाइमेटिक इफेक्ट था माउंट आबू का, पानी का बहुत बुरा इफेक्ट था, पेट सबके खराब रहते थे, तो कभी कुछ हो जाए तो मैं ना अपने खुदा दोस्त को कहता हूँ, बाबा तुम सुप्रीम सर्जन हो, देखो मुझे ये हो रहा है, अभी कुछ करो, किसी को भेज दो मुझे ठीक कर जाए। थोड़ी देर के बाद या घंटे के बाद कोई आ जाता है और मुझे आके कहता है मैं आपकी ये सेवा करने आया हूँ। <laughs> मैं कहता हूँ भाई तुम्हें कैसे पता मुझे मेरी इस सेवा के लिए? कहा नहीं बस मुझे इच्छा हो रही थी, मैं तुम्हारा ये सर्वाइकल ठीक करने आ गया हूँ, आज मैंने सुना था कभी तुम्हें सर्वाइकल का पेन रहता है। मैंने कहा वेलकम, आ जाओ। और वो एक घंटे में सब कुछ कर कर आके चला जाता है, एक्यूप्रेशर, मालिश, ये वो।
मैं बाबा को थैंक्स देता हूँ कि वाह, तुम्हारी महिमा अपरंपार।
हम्म।
तो मुझे तो ऐसा लगता है कि भगवान मेरी सुनवाई बहुत करता है, ऐसी कोई बात नहीं, ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि मेरी सुनवाई ना हुई हो, इसलिए मैं उसका बहुत शुक्रगुजार रहता हूँ।
जी। हम्म।
और जैसा मैंने कहा, बीस दिन से मुझे उसके द्वारा किए गए उपकार याद आते रहे। उसने मुझे कैसी अच्छी बुद्धि प्रदान की, कैसे कई वरदान मेरे साथ हैं उसके, कब कब उसने मुझे बहुत उमंग दिलाया कि मेरे पूरे पैंतालीस साल के जीवन में और उससे पहले भी पचास साल हो गए ज्ञान में, मुझे कभी निराशा का मुंह नहीं देखना पड़ा। मेरे जीवन में कभी असफलताएं नहीं हुई कि मैं सोच रहा हूँ क्या होगा, कैसे होगा, पता नहीं होगा या नहीं होगा। जिस मार्ग पे आगे चले, निरंतर आगे बढ़ते गए, सफलता चरणों में आती गई, बाबा की समीपता होती गई। तो मेरी तो इस तरह स्वीट कन्वर्सेशन बाबा से होती रहती है और इससे उसके प्यार में, प्रभु प्रेम में मन बहुत मगन रहता है।